नमस्कार, न्यूज बाइस्कोप देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ नवीन गुप्ता। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक अहम बैठक बुलाई है। आमतौर पर यह बैठक मंगलवार को होती थी, लेकिन आज ये बैठक एक दिन पहले बुलाई गई है। आपको बता दें कि छह दिनों में नीतीश ने मंत्रिमंडल की यह दूसरी बैठक बुलाई है और यह बैठक बेहद महत्वपूर्ण मानी जा रही है। चाहे बात करें अभ्यर्थियों के दृष्टिकोण से या फिर जितने भी जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं जो लगातार बीते दिनों आंदोलन कर रहे थे, उनके दृष्टिकोण से भी अगर देखें तो ये बैठक बेहद महत्वपूर्ण मानी जा रही है और कहीं ना कहीं उनकी उम्मीदें इस बैठक से टिकी हुई हैं। राज्यकर्मी का जो दर्जा दिए जाने की मांग है उसको अगर देखें हम तो ये बैठक बेहद महत्वपूर्ण हो जाती है। और आज कैबिनेट की जो ये बैठक बुलाई गई है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा, इसमें कई अहम चीज़ों पर चर्चा हो सकती है और कई बड़े फैसले भी लिए जा सकते हैं जिस पर सभी की उम्मीदें टिकी हुई हैं। आपको बता दें कि आज कैबिनेट की यह अहम बैठक होने वाली है। सीएम नीतीश कुमार महज छह दिन के अंदर मंत्रिमंडल की यह दूसरी बैठक कर रहे हैं। चर्चा है कि इस अहम बैठक में सीएम नीतीश कुमार बिहार के साढ़े चार लाख नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने की घोषणा कर दें। इसी अहम बैठक का इंतजार केवल नियोजित शिक्षकों को ही नहीं बल्कि दारोगा परीक्षा की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों को भी है। सीएम नीतीश कुमार दारोगा अभ्यर्थियों के लिए नई वैकेंसी का भी ऐलान कर सकते हैं। 19 सितंबर को ही सीएम नीतीश कुमार ने कैबिनेट की मीटिंग की थी। अब छह दिनों के अंदर यानी सोमवार को फिर से वह कैबिनेट की बैठक करने जा रहे हैं। संभावना है कि इस कैबिनेट में सीएम नीतीश कुमार कुछ बड़ी घोषणाएं कर दें। साथ ही इस बैठक में जातीय जनगणना की रिपोर्ट पर भी चर्चा हो सकती है। इसलिए कैबिनेट की इस मीटिंग को लेकर राजनीतिक गलियारों में चर्चाओं का बाजार भी गर्म हो गया है। इसके पहले लगातार दो दिन वह अचानक राजद अध्यक्ष से मिलने पहुंचे, जदयू के दिग्गजों से विचार विमर्श किया। अब फिजा में एक फैसले से बड़े वोट बैंक पर मरहम लगाने की चर्चा है। आमतौर पर जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में भी बताया कि मंगलवार को कैबिनेट की मीटिंग होती है, लेकिन इस बार यह बैठक एक दिन पहले आयोजित की जा रही है। खबर यह है कि शिक्षा विभाग ने नियोजित शिक्षकों को नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए पूरी तैयारी भी कर ली है। बताया जा रहा है कि शिक्षा विभाग ने अपना प्रस्ताव राज्य कैबिनेट और वित्त विभाग को भी भेज रखा है। यहां से स्वीकृति मिलने के बाद शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाएगा। बिहार के करीब साढ़े चार लाख शिक्षक लंबे समय से राज्यकर्मी का दर्जा पाने के इंतजार में है। ऐसे में बिहार कैबिनेट की यह मीटिंग काफी अहम मानी जा रही है। तो आपको बता दें, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अगुवाई में ये जो बैठक हो रही है, इस पर कई लोगों की उम्मीदें टिकी हुई हैं। चाहे अगर आप बिहार के शिक्षकों की बात करें, जो अभ्यर्थी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं, अगर उनके लिहाज से हम देखें तो ये बैठक बहुत अहम है और ऐसा उम्मीद है, ऐसी संभावनाएं जताई जा रही हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस बैठक में कुछ बड़ी घोषणाएं भी कर सकते हैं। तो इस बैठक को लेकर बेहद चर्चा है, राजनीतिक गलियारों में भी जो चर्चाओं का बाजार है वो गर्म है और ये बैठक कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में बिहार के लिए कई बड़ी सौगात भी लेकर आ सकती है और बिहार की चुनावी फिजा में भी एक नया रंग घोल सकती है। फिलहाल हमारे साथ इतना ही, आप देखते रहिए न्यूज़ 22SCOPE।
IIT JEE NEET aspirants के सपने को पंख देने आ गया है कंप्लीट सॉल्यूशन इंस्टीट्यूट। यहाँ है smart classroom, one to one doubt clearing session, ask the expert, video solution और भी बहुत कुछ। मतलब हम करेंगे आपको गाइड, बनेंगे आपके mentor. Foundation classes from class six onwards for your bright future. Visit.